बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam o alaikum viewers, welcome to my channel mirchi masala. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक विंटर गिफ्ट। आज हम बनाने वाले हैं chany ki dal ki panjiri या mithi chane ki dal जिसे हम कहते हैं। बहुत आसान रेसिपी है, एंड तक देखना है अपने वीडियो को। तो इंग्रेडिएंट्स में हमारे पास 500 ग्राम चने की दाल है। इसको मैंने रात भर 2 लीटर दूध में भिगो कर रखा। बादाम है, छुहारे हैं मेरे पास और कोकोनट है। ये आप अपने मर्ज़ी के मुताबिक ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब हमने इसको भी ग्राइंड कर लेना है। दाल को भी हमने इसी तरह से ग्राइंड कर लेना है और उसकी पेस्ट बना लेनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो दाल है इसकी हमने अच्छी तरह से पेस्ट बना ली है। चीनी हमारे पास यहाँ पर है 500 ग्राम। उसके अलावा हमारे पास जो थे बादाम, नारियल और छुहारे वगैरह, उनको भी हमने ग्राइंड कर लिया है। ये देख सकते हैं, इन सब चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। किशमिश भी लिया है हमने यहाँ पर। अब हमने क्या करना है कि जो हमने पेस्ट बनाई थी इसको हमने फ्राई करना है। इस तरह से हम इसे फ्राई करेंगे और थोड़ी थोड़ी देर बाद हम इसकी जो है साइड जो है पलटते रहेंगे इस तरह से, ताकि बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाए। तो जब ये देखिए इनका कलर माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है और ये बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बहुत अच्छा टेस्ट होता है माशाल्लाह इसका। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और जो है अपना फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। अब आप देख सकते हैं कि ये फ्राई हो चुकी हैं और इनका कलर बहुत अच्छा है। हमने क्या करना है कि इनको हमने हाथों की मदद से अच्छी तरह से मसल लेना है ताकि ये मोटा मोटा सा रहे, क्योंकि अगर आप इसे ग्राइंड कर लेंगे तो ये बिल्कुल पाउडर सा बन जाता है और इसका टेस्ट अच्छा नहीं बनता। तो आप भी कोशिश करें कि आप इसे हाथों की मदद से मसलें और इस काम को करने से पहले आप हाथों को अच्छी तरह से धो लें। तो ये देखिए हम इस तरह से इसे मसल लेंगे। बाद हमारे पास चीनी है, जैसे कि मैंने आपको इसकी क्वांटिटी बताई थी 500 ग्राम है ये। इसको हमने एक बर्तन में ऐड कर दिया है। इसके अंदर हम एक कप दूध ऐड करेंगे और इसमें हमने इसको मेल्ट कर लेना है, शीरा बनाना है इसका। और हमने इसको एक तार या दो तार की तरफ लेकर नहीं जाना, इसको हमने सिर्फ मेल्ट करना है। सो अब हम इसे मेल्ट कर लेंगे। दाल को हमने मोटा मोटा मैश कर लिया, ये देख सकते हैं आप। दूसरी तरफ जो है हमारा शीरा ये रेडी हो चुका है, यानी कि ये मेल्ट हो चुका है। तो अब हमारे पास जो दाल थी उसको हमने शीरे में ऐड कर देना है। तो इसको हम शीरे में ऐड कर देते हैं।
इसके साथ ही हम इसमें जो है नारियल, छुहारे और बादाम जो हमने ग्राइंड करके रखे थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके अलावा जो हमारे पास किशमिश थी इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और ये रेडी है। इसको हम मिक्स कर लेते हैं और माशाल्लाह ये रेडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह तो हमारी chany ki dal ki panjiri रेडी है। आप इसे गर्म करके चाय के साथ खाएं, बहुत मज़ेदार लगती है। सो अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी तो इसे फ़ौरन लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। करीब मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। मेरी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और family members के साथ शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए Allah Hafiz.